नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि वृष राशि वालों का आने वाला दो दिन यानी कि 19 मार्च एवं 20 मार्च का दिन कैसा बीतेगा। आने वाले दो दिनों में वृषभ राशि वालों के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले दो दिनों का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके।
मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। मित्रों, आने वाले दो दिनों में यदि आपके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य तौर पे बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपके दाम्पत्य जीवन में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या था तो आने वाले समय में उस परेशानी का अंत आपको करना चाहिए, क्योंकि इस काम को करने में आपके समय का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक आने वाले समय में किसी भी नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो आने वाले समय में किसी भी नए काम की शुरुआत करने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में ऐसी संभावना है कि अगर आप किसी भी काम की शुरुआत करते हैं तो आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको नहीं मिलेगा, जिसके कारण आने वाले समय में आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा।
मित्रों, आप में से जो भी जातक नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, तो आने वाले समय में आपके नौकरी के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय में ऐसी संभावना है कि जो आपके सहकर्मी हैं, जो आपके कर्मचारी हैं, उन लोगों का साथ, उन लोगों का सपोर्ट आपको ज़्यादा नहीं मिलेगा। तो अपने नौकरी के क्षेत्र में इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक क्या है। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली अंक है दो यानी कि टू। आपके लिए भाग्यशाली रंग है लाल और मैरून। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको भगवान शनि देव की पूजा करनी चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं, भगवान शनि देव की पूजा यदि आप करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय शनिदेव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।